आप घर पर सुरक्षित रहते हुए, स्वक्ष रहते हुए, आप शुरक्षित होंगे, शात में अपना अध्यापन भी चारी रखे हुए, तो आज हम लोग दूतिये कच्छा के संस्कीत विशा में पंचम पाठ का हम लोग का भी कालांस चल लहा है, पिछले कालांस में हम लोग ने इस पाठ से संबंधित जो सब्दार्थ था, उसका अध्यन किया था, आशा है आप वह पूरा कर चुके होंगे, उसका ग्रहिकार, पिछले कालांस का ग्रहिकार, जो सब्दार्थ आप कॉपि में लिखे होंगे, याद भी किये होंगे, नहीं किये होंगे, तो जरूर अवसे अवे पूरा कर लेंगे, इस पाठ में हम लोग को अस्ति नास्ति अत्र तत्र कूत्र शर्वत्र इन सब्दों से बने हुए वाक्यों का भ्यास करना है। इसी पड़ाधारिक हम पिछले कालांच में बताये थे अस्ति का आर्थ होता है नास्ति नहीं है अत्र यहां तत्र वहां कूत्र कहां शर्वत्र अर्था सभी जगा। आपके पास बुक होगा बुक में फिगर दिया होगा फिगर के आधार पर वाकिब बनाया गया है चित्र दिया होगा अर्थाथ चित्र तो एक गिलास होगा और उसके लिए है चसका अस्ती चसका अस्ती अर्थाथ गिलास है जैसे माल लिए यहां पर एक गिलास है और इसमें जल है तो चसकह अस्ति गिलास है जलम अस्ति जल है गिलास में जल भी है इसलिए जलम अस्ति जल है फिर यहाँ पर फिगर है गिलास का चसकह अस्ति चसकह अस्ति अर्था गिलास है जलम नास्ति जल नहीं है जलम नास्ति यहाँ पर जल है यहाँ यहाँ पर खाली है इसलिए जलम नास्ति जलम नास्ति अर्था जल नहीं है चसकह अस्ति गिलास है जलम अस्ति जल है चसकह अस्ति, जलम नास्ति, चसकह अस्ति, जलम नास्ति, जलम नहीं है पुस्तकम अस्ति, पुस्तक है, लेखनी अस्ति, लेखनी अस्ति, कलम है लेखनी अस्ति, कलम है, पुस्तकम अस्ति, यहां भी पुस्तक है लेखनी नास्ति, पर लेखनी नहीं है, कलम नहीं है पुस्तकम अस्ति, लेखनी नास्ति, पुस्तक है लेखनी नहीं है चात्रम अत्रस्ति, चाता यहां है चाता यहां है तो आज हम लोगों ने अस्ति, नास्ति, अत्र, तात्र, कुत्र का अभ्यास किए सेश्ट आप लोग भी इसका अभ्यास किजेगा हिंदी में अर्थम नहीं लिखे है कारण जगह का कुछ यहां पर अभाव है तो नहीं लिखे हैं को अपने कौपी में लिखना है जो चित्र दीया हुआ है आप चित्र बना सकते हैं तो चित्र भी बनाएंगे नहीं तो इसका लिख करके और इसका हिंदी भी लिखेंगे जैसे मैं बताया हूँ चसका अस्ति, गिलास है, जलम अस्ति, जल है, चसका अस्ति, फिर से गिलास है, जलम नास्ति, जल नहीं है, पुस्तकम अस्ति, पुस्तक है, लेखनी है, या कलम है, पुस्तकम अस्ति, पुस्तक है, लेखनी नास्ति, कलम नहीं है, या लेखनी नहीं है, चत्रम अत्रस्ति चत्रम अत्रस्ति चाता यहां है चत्रम कुत्रस्ति चाता कहा है चत्रम तत्रस्ति चाता वहां है तो इसको आप फ्यरकुपी में लिखेंगे और याद भी करेंगे सब्दार्प का भी याद करेंगे और इसी तरह अत्र तत्रस्ति नास्ति से भी आप और पास पास ठो या दो दो ठो कम से कम बनाएंगे अपने से यहां आपके ग्लिकार के रूप में हुआ कॉपी में भी लिखेंगे याद भी करेंगे पुना सेश के साथ अगले कारांस में मिलेंगे धन्यवाद